आपके साथ चर्चा करूंगा कि आशुलिपी के अंदर सत्व वा स्थर के लू अठवा चापर किस प्रकार बनाए जाते हैं और किस प्रकार आशुलिपी में प्रियुकिये जाते हैं इससे पहले अध्यायो में मैंने आपके साथ चर्चा की थी कि हिंदी भाषा के अंदर यदि कहीं पर स श श यर जय आजाता है तो आशुलिपी में नियमने साथ एक छोटा वरत प्रियुकिया जाता है और उसके बाद मैंने बतायता है कि हिंदी भाषा के ऐसे श जहां सश श जह मेंसे तो विजन एक साथ आजाता है या आधा सई के साथ वेया जाता है तो आशुलिपी में इनके लिए एक बड़ा व्रत प्रियुकिया जाता है जिनको सस मैसा के बड़े व्रत भी का जाता है अब आता है कि किसी भी शब्द के अंदर यदि apart है किसी भी शब्द में dishonest? आधे विञ्जन के रूप में आजाता है और इसके बाद था या टया जाता है तब उनके लिए रेखा के आधे लमभाई से कम इसे पर सैवरित की तरह यदि एक छोटा चाप्रत अथ्वालूप बना दिया जाता है तो वहाँ सत का योग हो जाता है सत चापृत सेवरित की तरही सर रिखाऊं में बाइगती से और वक्त रिखाऊं में कर्व के अंदर पृउग किया जाते हैं जैसे सुरा सेवरित रे रेखा वृच बढ़ा हुआ है कुंकसवरा आगया अकर अगिया मंदाः कि- सत्त्क चाप्रिति इन्स से कम ख़रूक किया गुद साप्रण राखिक करवग करें के इंदर बनाएगा समस्त कर्फ जाब हुआ हुआं के सब्सेट का यह जाता है तो भी एक सब्सकिन में के सब्सक्राइब थे लहतर से किसी करिगा के दर-वर्फ कर साथ हुआना। अब आजयते हैं मद्दय के अंदर। यदी मद्दय में कहीं सभाव ना हो तो सत्च प्रीयोग नहीं किया जाते हैं. दूसरी जहां सैवरत के अंदर था, जैसे माले हम तशक लिखते हैं, कि कहीं दो सरल रेखाओं आ जाती हैं, और उसके बीच में स्य आ जाता है, तो सैवरत दो सरल रेखाओं के बीच में जो कौन बनता है, कौन की स्री पर बनाया जाता है, लेकिन यदि दो सरल रेखाओं या पौंड़ बनाती है तब स्रेवृत क्कोंड के सिरे पे ना बना के बाइंगति से ही त्रयोक किया जयता है जैसे 10 तक दूस्ताना कि यह दो का स्वर हो गया साथ के बाद आका स्वर ने के पहली तरफ यह ना का स्वर आप सैवर के अंदर देते हैं साव के अंदर देते हैं उसी तरह से सथ के चाप रिख में आएंगे माहीं आ जाता है मस्तक यह सत और यह कह याँ बीच में आप क्ययोंकि यह सथ का चाप रिख पर्यों करते हैं तो इस तरह से लगता है कि यह से वरत बनाए गया तो सथ चाप रिक में गईøंग है तो उसका परियुक नहीं किया जाएगा इसके अलावा जैसे आ गया मुस्तेहि RYAN आ गया यह सत करत चाहब और यह देया गया मुस्ताइव रही जी यह बीच में सत चाहबर बनाना संभाव नहीं है तो बीच में और दो रखाए सवरा जाता है और आशिल्भी करोवारे की निया में प्रारंबिक सवर कि कि अंतिन स्वर के लिए पांटिम रिखा लिखना जरूरी है जैसे मालिया मस्त मैं यह सत्ध चाप रहे थे हुआ जाता है मस्ति मैं यह सद्ध यह मस्ति अब क्यों कि इकस्वर है इसके लिए आपको तहरे रिखना जरूरी है कस्त यह सच चाप्रित आ गया, लिखना आ जाता है कुस्टी स्वर है, तब यह पूरा लिखा जाएगा, उसके है, क्योंकि अंतिम स्वर के लिए अंतिम लिखना जरूरी है, इसके अलबा, अंग्री जी के शब्द, जैसे स्टेट, स्टॉक्त, स्टॉर, इस तरह के शब्दों में र छों mulher भिस्थिए श्रत या सके चाप्रेट अविद्ध 것이 क्येश के जा सकते हैं में बचल सथे श्टाप्राथ कि आधी लंबाई कम इसे पर आखथ तरफ है आधो सब्सक्राइब कि सच्चाप्रित पर यह रहा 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 है इसके बाद ता यह टे आ जाता है और उसके बाद रहा जाता है यह झाहिए स्तर आजाता है तो उसके लिए एक बड़ा चाप्रत प्रयुक कि जाता है जिस चाप्रत खी जमों इस तर आ गया तो रह रेखा और ये आदे से ज़ादा इसे पति बड़ा चाप्रत प्रयोग हो जाए है यजाए है या जिस सत्त के लिए छोता चाप्रत यजनि छोता लूग प्रयोग जैने अधिय लूग किशाступ अजर्ए और स्तर के लिए बड़ा तब स्टर्चा प्रित्वा प्रियोग नहीं किया जाएगा और ऐसी स्थिति में पूरी रिखाई ही लिखे जाएंगे विस्तार अब आज़ाता है वाक्यांश सबसे पहले मैंने बताया था आपको कहीं किसी भी शब्द में सा, से, सी या पास आ जाता है तो उसके लिए एक वरत पृउग किया जाता है यदि कहीं के पास आ जाता है तो कह रेखा और समें पृउग किया जाता है इसके अलवा सब और सस में आप कहीं भी दो शब्चिनों को मिलाकर एक बड़े वरत का प्रयूग कर सकता है अब आजाता है कहीं किसी भी शब्द में यदि साथ आता है तो साथ को लिखने के लिए आप छोटे चापरित का प्रयूग कर सकता है जैसे मेरे साथ ये मेरे कच्छेंगल साथ के लिए से वर्ट सफ चापबरिट जदिया आप मेरे पास लिखते है को मैरा कर ये से पास और य懟 पर सप जाएगा मेरे पास और ये सब्चापबरिट बिनाता है तो वह ज ZAK मेरे साथ इसी तरह से जदी कहीं किसी भी शब्द में के साथ आ जाता है तो के साथ को एक साथ लगने के लिए कह रेखा और सत्षाप्रत साथ मिला कर लिख देता हैं जैसे उसके साथ कि नेताओं के साथ नेताओं ये के साथ बहुचंगा संकी सब के साथ यह सब यह के सब में सतच और ją सब जैता है और यदि कहीं के सब बह सब चाहता हु इससे पहरे रिखा जाते हैं उनके साथ मेला देती तो misty के साथ का योग हो जाता है मैं एक बार दुबारा पतादू आपको आशुलीपी के अंदर यदि किसी भी शब्द में सह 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 आधा विजन आ रहा है और उसके बाद तया या थया जाता है तो वहां एक छोटा चापरित यानि छोटा लूप प्रियोग के जाता है जिसकी लंब चापरित के अंदर स्वर्दिये जाता है यानि इसके साथ सथ के साथ रह और आ जाता है तब उसके लिए बड़ा चापरित बनाया जाता है जिस बड़े चापरित के लंबाई रेखा के आधे से अधे किसे पर प्रियोग की जाती है यानि रेखा के आधे से अधे किसे पर बनाया गया चाप्रित स्तर का योग करता है और वाक्याइशों में सत चाप्रित का परियोग साथ और ये साथ के लिए जाता है झाता है